ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत हम कुंडली में बनने वाले विभिन्न तरीके के योगों के बारे में बात कर रहे हैं। कुछ योग अशुभ होते हैं और कुछ शुभ होते हैं। एक विशेष किस्म का योग है जिसे हम दरिद्र योग या भिक्षुक योग के नाम से जानते हैं। आज उसके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। दरिद्र योग में जन्म लेने वाला जातक कठिन परिस्थितियों में रहता है, अप्रिय बोलता है, निम्न सोच वाला होता है, पर स्त्री का लोलुप होता है। कभी-कभी जातक के अंगों में भी विकार आ जाता है। वह कलह प्रिय, क्रतघ्न तथा दूसरों से जलने वाला होता है। वह अकारण ही दूसरों के कार्यों में विघ्न डालता है। यदि लग्न चर राशि का हो, लग्न का नवमांश भी चर राशि का हो, तो लग्न पर शनि या नीच के बृहस्पति की दृष्टि हो तो दरिद्र योग बनता है। ऐसी संभावना केवल कर्क लग्न में बनती है। यदि लग्न स्थिर राशि में हो और सभी पापग्रह केंद्र और त्रिकोण में हो तथा शुभ ग्रह केंद्र के अतिरिक्त किसी अन्य स्थान पर हो तो जातक भिक्षा मांगकर जीवन यापन करता है। यदि लग्न स्थिर राशि का हो और सभी पाप ग्रह केंद्र एवं त्रिकोण में हो तथा शुभ ग्रह केंद्र और त्रिकोण में हो लेकिन निर्बल हो और पाप ग्रह केंद्र के अतिरिक्त किसी अन्य स्थान पर हो तो भिक्षुक योग बनता है। यदि लग्न व चंद्रमा से चतुर्थ स्थान पर पाप ग्रह बैठा हो तो जातक निर्धन होता है। यदि चंद्र ग्रहण के समय का जन्म हो और चंद्रमा किसी ग्रह युद्ध में पराजित होकर अशुभ स्थिति को प्राप्त हो तो जातक आजीवन दरिद्र रहता है। यदि केंद्र या त्रिकोणवर्ती चंद्रमा शत्रु या नीच वर्ग का हो और चंद्रमा से बृहस्पति बुध आठवें या बारहवें घर में हो तो जातक दरिद्र होता है। यदि राहु या केतुग्रस्त चंद्रमा पाप दृष्टि या पाप से युक्त हो तो जातक दरिद्र होता है। यदि रात्रि का जन्म हो और कमजोर चंद्रमा अष्टम भाव से युक्त हो तो भी जातक दरिद्र होता है। यदि चंद्रमा पाप नवमांश में और राहु के साथ हो तथा किसी पाप ग्रह द्वारा दृष्टि हो तो जातक दरिद्र होता है। यदि चंद्रमा तुला राशि में स्थित हो और नवमांश में शत्रु राशि में स्थित हो, किसी नीच या शत्रु ग्रह द्वारा दृष्ट हो तो जातक दरिद्र होता है। यदि चंद्रमा सूर्य के नवमांश में हो, सूर्य चंद्रमा के नवमांश में हो, लेकिन कुंडली में सूर्य और चंद्रमा की युति हो तब भी दरिद्र योग बनता है। शुभ ग्रह केंद्र में हो, पाप ग्रह धन भाव में हो तो जातक सर्वदा दरिद्र रहता है। यदि सन नवम भाव में हो और पाप ग्रह द्वारा दृष्ट हो और सूर्य और बुध लग्न में बैठे हो तो बुध नीच नवमांश में हो तो भी दरिद्र योग बनता है। नीच का बृहस्पति दसम स्थान पर बैठा हो तो जातक गुप्त तरीके से पाप करने वाला होता है। उच्चस्थ ग्रह नीच नवमांश में होने पर बुरा फल देते हैं और जातक कुकर्मी बनता है। आत्माकारक या लग्न से अष्टम भाव के स्थायी की दृष्टि आत्माकारक या लग्न पर हो तो भी दरिद्र योग बनता है। मित्रों, दरिद्र योग या इस तरीके के जितने भी अशुभ योग हैं वो किन्हीं विशेष परिस्थितियों में बनते हैं। दरिद्र योग और भिक्षुक योग उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर ही बनता है और इससे ग्रसित व्यक्ति बहुत मुश्किल से इनसे छुटकारा पाता है। ये साधारण कुछ टोटके हैं, कुछ उपाय हैं जिनको कि आगे आने वाले वीडियोज में हम आपको बताएंगे, उनको करके आप इनसे कुछ हद तक मुक्ति पा सकते हैं। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।